सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। गोस्वामी तुलसीदास जी के कुछ दोहे अर्थ सहित। गोस्वामी तुलसीदास जी के दोहे के अनुसार जो उन्होंने दोहा में कहा है उसके अनुसार अगर मनुष्य चले तो मनुष्य अपने जीवन में, मानव जीवन में सुख भोग कर और अंत में मृत्यु उपरांत मोक्ष को प्राप्त करता है। तो आइए सुनते हैं गोस्वामी तुलसीदास जी के कुछ सीख भरे दोहे। दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान, अतुलसी दया न छारिए, जब लग घट में प्राण। गोस्वामी जी कहते हैं कि मनुष्य को दया कभी नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि दया ही धर्म का मूल है। इसके विपरीत अहंकार समस्त पापों की जड़ होता है। सचिव वैद गुरु तीन जौ, प्रिय बोलहि भयास, राज धर्म तन तीन कर, होई बेग ही नाश। गोस्वामी जी कहते हैं कि मंत्री, वैद और गुरु, ये तीन यदि भय या लाभ की आशा से हित की बात न कहकर प्रिय बोलते हैं तो क्रमशः राज्य, शरीर एवं धर्म इन तीनों का शीघ्र ही नाश हो जाता है। तुलसी मीठे बचन ते सुख उपजत चहुओर, अब बसीकरण एक मंत्र है, परिहरु बचन कठोर। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि मीठे वचन सब और सुख फैलाते हैं। किसी को भी बस में करने का ये अचूक मंत्र है, अमूल मंत्र है। इसलिए मनुष्य को चाहिए कि कठोर वचन छोड़कर मीठा वचन बोलने का प्रयास करे। कामी ही नारी पियारी जिमी, लोभी ही प्रिय जिमि दाम, अतिमि रघुनाथ निरंतर, प्रिय लागहु मोहि राम। जैसे काम के अधीन कामुक व्यक्ति को नारी प्यारी लगती है और लालची व्यक्ति को जैसे धन प्यारा लगता है, वैसे ही हे राम, हे रघुनाथ जी, आप मुझे हमेशा प्यारे लगते रहिए।
आवत ही हर से नहीं, नैनन नहीं सने, तुलसी तहाँ न जाइए, कंचन बरसे में। आप कहीं पर जाते हैं और आपके जाने से वहाँ के लोग अगर खुश नहीं होते और उन लोगों की आंखों में आपके लिए न तो प्रेम है और न ही स्नेह हो, वहाँ हमें कभी नहीं जाना चाहिए, चाहे वहाँ धन की ही वर्षा क्यों न होती हो। राम नाम मणिदीप धरु, जीह दे हरि द्वार, तुलसी भीतर बाहर हूँ, जो चाह शिव जियार। गोस्वामी जी कहते हैं कि हे मानव, यदि तुम भीतर और बाहर दोनों ओर उजाला चाहते हो, प्रकाश चाहते हो, तो मुख रूपी द्वार की जीभ रूपी दहलीज पर राम नाम रूपी मणि दीप को रखो। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।